Hello everyone, welcome to Study Simplified. In this video we are going to do part 2 of Mughal period. Part 1 we have already covered. Part 1 में हमने बाबर एंड हुमायूं के बारे में पढ़ा था। And in this video we are going to study about Akbar and Jahangir. तो एक बार हम लोग जल्दी से समराइज़ कर लेते हैं जो भी हम लोग लास्ट क्लास में पढ़े थे। तो मैंने आपको बताया था टाइम पीरियड बाबर का क्या था, 1526 टू 30। अब ये इजी है लर्न करने के लिए क्योंकि देखिए 1526 में फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत होता है जिसमें बाबर जीत जाते हैं और इब्राहिम लोदी हार जाता है, ठीक है। अब देखो बाबर के टाइम पीरियड में ये जो 4 साल 5 साल का टाइम है, ठीक है, हर साल इन्होंने वॉर किया। लाइक 27 में इन्होंने जो वॉर किया था, बैटल किया था, उसका नाम था बैटल ऑफ खानवा, जो कि राणा सांगा के साथ होता है, जिसमें राणा सांगा हार जाता है। नेक्स्ट बैटल होता है 28 में, जो कि होता है मैदानी राय के साथ, बैटल ऑफ चंदेरी। फिर होता है 29 में मोहम्मद लोदी के साथ, जिसमें मोहम्मद लोदी हार जाता है, ठीक है, इसको बोलते हैं बैटल ऑफ घग्गर। तो इस तरीके से 29, ठीक है, 28 एंड 29 चार वॉर हुए एंड जो फाइनल है 1530, इसमें इनकी डेथ हो जाती है, ठीक है। अब 1530 में आते हैं हुमायूं, तो याद रखिएगा इजी है। हुमायूं आते हैं 1530 में एंड ये 1540 तक रूल करते हैं। फिर 15 साल के लिए बीच में एग्जाइल में चले जाते हैं एंड फिर 1555 में आते हैं वापस और एक साल के लिए रूल कर पाते हैं 56 तक, ठीक है। और उसके बाद इनकी डेथ हो जाती है। कैसे? तो सीढ़ियों से ये गिर जाते हैं और उसमें इनकी डेथ हो जाती है। और ये जो 15 इयर्स का टाइम पीरियड है इसमें कौन था? तो इसमें अफगान रूलर हुआ करते थे शेर शाह सूरी, ठीक है, जिसके जो सक्सेसर थे वो तो स्ट्रांग नहीं थे एंड जो लास्ट सक्सेसर था, अ, शेर शाह का, जिसका नाम था मोहम्मद आदिल शाह, वो हार जाता है हुमायूं से एंड इस तरीके से हुमायूं रिकैप्चर कर लेता है थ्रोन, ठीक है। अब देखो जैसा कि मैंने बताया हुमायूं का जो डेथ होता है वो 1556 में होता है, तो इस समय Akbar 14 साल के रहते हैं, ठीक है। तो चलिए Akbar के बारे में हम डिटेल्स में पढ़ते हैं। तो देखिए सबसे पहले तो आप ये याद रखिएगा कि Akbar was the eldest son of Humayun, जो कि थ्रोन को, अ, थ्रोन पे बैठते हैं at young age of 14 years. But इसमें भी एक बात याद रखने के लिए ये है कि अब 14 ईयर्स पे वो कुछ डिसीजंस वगैरह तो नहीं लेंगे, तो उनके, अ, वो किसके इन्फ्लुएंस में डिसीजन लेते थे? तो बैरम खान एक व्यक्ति थे, कह सकते हैं कि वो मुगल्स के बहुत वफादार थे, तो बैरम खान को चूज़ किया गया था और उनके अंडर Akbar सारे डिसीजंस लेते थे, ठीक है। डिसीजंस तो बैरम खान लेते थे और Akbar एक्ट करते थे। ये कब की बात है? तो जब 14 इयर्स के Akbar हुआ करते थे तब की बात है, ठीक है। अब बैरम खान के ही अंदर बैटल ऑफ पानीपत होता है, second battle of Panipat, very important, ठीक है। आप इसको वीवीआई कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये कब होता है? तो 1556 में होता है। पहला वाला बैटल कब हुआ? तो 1526 में हुआ, ठीक है।
देख लो, मतलब सिंपल है, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। तीस साल के बाद होता है सेकंड बैटल ऑफ पानीपत। और इसमें कौन कौन होता है? तो देखो बैरम खान होता है जो कि Akbar के तरफ से थे, एंड हेमू होता है। हेमू किसके तरफ से था? तो हेमू था मोहम्मद आदिल शाह के तरफ से। अब मोहम्मद आदिल शाह कौन थे? तो ये वही थे जिसको हुमायूं हरा देता है और थ्रोन को रिकैप्चर कर लेता है, ठीक है। शेर शाह सूरी का जो सक्सेसर होता है उसी का नाम होता है मोहम्मद आदिल शाह। तो हुमायूं उसको हरा दिया होता है और ये दिल्ली से तो चला जाता है, बट इसका इन्फ्लुएंस ख़त्म नहीं होता है। बट जब ये सेकंड बैटल ऑफ पानीपत होता है तो इस टाइम जो अफगान रूलर है वो पूरे तरीके से ख़त्म हो जाते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा जो सेकंड बैटल ऑफ पानीपत है कब हुआ था? तो 1556 में हुआ था। किन के बीच में हुआ था? तो बैरम खान जो कि Akbar के तरफ से थे एंड हेमू जो कि मोहम्मद आदिल शाह के तरफ से था, जिसमें बैरम खान की जीत होती है, Akbar की जीत होती है, ठीक है। चलो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट देखते हैं। तो देखिए अब जब बैटल ऑफ पानीपत हुआ तो ये 1556 में हुआ, तो यहाँ पे 14 इयर्स के थे Akbar, ठीक है। अब जब ये 18 इयर्स के हो जाते हैं तो इनको थ्रोन मिल जाता है, ये थ्रोन पे बैठ जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको याद रखना होगा कि Akbar was under influence of Maham Anga and Ahmad Khan. ये कब की बात है? 1560 से 1562, मतलब उनको थ्रोन मिल गया, 1560 में थ्रोन मिल गया, ठीक है। उसके बाद ये किसके इन्फ्लुएंस में काम करने लग गए थे? माहम अंगा के इन्फ्लुएंस में, जो कि सही डायरेक्शन नहीं दे रही थी इनको। बट ये बाद में रियलाइज़ करते हैं और दो साल ये जो है सिक्सटी टू सिक्सटी टू इसी समय माहम अंगा का इन्फ्लुएंस रहता है। और 1562 में क्या होता है कि वो इंडिपेंडेंट डिसीजंस लेने लगते हैं, ठीक है। तो 1562 से सब कुछ सही हो जाता है। तो चलिए आगे देखते हैं। तो आप याद रखिएगा ये जो टाइम पीरियड है 1560 से 1562, इसको पेटीकोट रूल भी बोला जाता है। क्यों? क्योंकि ये Akbar was under the influence of Maham Anga. तो बस इतना याद रखिएगा यहाँ पे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब यहाँ पे ये देखना है कि जब Akbar रूल कर रहे थे उस समय राजपूत किंगडम्स हुआ करता था, ठीक है। अब कुछ राजपूत किंगडम्स क्या थे, वो मुगल्स के अंडर आ गए, क्योंकि Akbar एक ऐसा रूलर हुआ करता था जो बहुत जेनरस एंड लिबरल किंग हुआ करता था। तो बहुत सारे राजपूत उनके अंडर आ गए और कुछ राजपूत थे जो उनके साथ आ, मिलना पसंद नहीं किए थे। तो उनमें से जो राजपूत थे उनका नाम था राणा प्रताप, ठीक है। ये कभी भी Akbar के साथ दोस्ती नहीं किए, ठीक है, उनके अंडर कभी काम नहीं किए। तो इन्हीं के बारे में दे रखा है, इसको हम पहले अच्छे से देख लेते हैं। देखिए, Akbar tried to win over Rajputs wherever possible and inducted Rajput kings into Mughal service and treated them as par with Mughal. ये बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना।
देखो Akbar जहाँ भी जाते थे, जिससे भी युद्ध करते थे और जीत के आते थे, तो जो मुगल किंग्स होते थे ना और जो राजपूत किंग्स होते थे, दोनों को इक्वली ट्रीट करते थे। ऐसा नहीं कि राजपूत से जीत के आए हैं, राजपूत को हराए हैं तो उसको स्लेव बना लेंगे या कुछ और, ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। राजपूत किंग को भी इक्वली ट्रीट करते थे मुगल मुस्लिम की तरह। एंड जैसे मुस्लिम को ट्रीट करते थे, राजपूत को भी वैसे ही ट्रीट करते थे। एंड उनको अपने एडमिनिस्ट्रेशन में अच्छे अच्छे पोस्ट देते थे, ठीक है। ऐसा नहीं है कि मतलब एडमिनिस्ट्रेशन में नहीं मिलता था, पोस्ट भी अच्छा मिलता था। इसलिए जो राजपूत किंग्स है खुश भी रहते थे एंड इनके अंडर काम भी करते थे, ठीक है। अब ये शादी किससे करते हैं? हराका बाई, ठीक है। ये कौन होती है? डॉटर ऑफ बारमल, जो कि उस समय आमेर के राजपूत रूलर हुआ करते थे। अब ये तो खुद मुस्लिम थे, मगर इन्होंने एक हिंदू लड़की से शादी की थी और ये जो लड़की थी वो राजपूत रूलर आमेर की बेटी थी, ठीक है। अब आमेर कहाँ है? तो ये जयपुर में पड़ता है। तो जयपुर में आप आज भी जाएंगे तो वहाँ पे आमेर फोर्ट देखने को मिलेगा, ठीक है। तो वहाँ की जो प्रिंसेस थी उसी से ये शादी करते हैं, ठीक है। तो इतना याद रखिएगा। अब देखिए मैंने आपको बताया कि जो राणा प्रताप सिंह थे, ठीक है, ये कभी भी इनके इन्फ्लुएंस में नहीं आए, Akbar के इन्फ्लुएंस में नहीं आए, इसलिए इनके और Akbar के बीच में बैटल ऑफ हल्दी घाटी होता है। कब होता है? तो 1576। ये वेरी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो आप इसको अच्छे से लर्न कर लीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे क्या है, battle of Haldi Ghati 1576 was fought between Rana Pratap of Mewar and Mughal army, ठीक है। तो बस इस, इसमें इतना याद रखिएगा, जिसमें राणा प्रताप हार जाते हैं और मुगल आर्मी जीत जाती है। तो अभी तक हम लोगों ने कितना वॉर पढ़ लिया, देखो यहाँ पे बैटल ऑफ हल्दी घाटी कर लिया 1576, ऊपर हम लोगों ने पढ़ा था सेकंड बैटल ऑफ पानीपत, ये कब था? 1556। तो देखो सिंपल है, ज़्यादा टफ नहीं है। जो फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत था 1526, ठीक है। सेकंड बैटल ऑफ पानीपत आता है 1556 में, ठीक है। उसके बाद जो अभी हम लोग पढ़े बैटल ऑफ हल्दी घाटी, ये आ रहा है 1576। तो ज़्यादा टफ नहीं है, सिमिलर टाइप का है, तो आप इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे फिर Akbar के कुछ कॉन्क्वेस्ट दे रखे हैं ईयर, तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है, इस टेबल को आप स्किप कर दीजिएगा। यहाँ पे जो भी दिख रहा है ये हम लोग को नहीं पढ़ना है। तो अब हम लोग आ जाते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ में। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या दे रखा है कि Akbar ने एक न्यू रिलीजन बनाया, ठीक है, जिसका नाम था दीन इलाही। ये कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, SSC के एग्जाम में, रेलवेज एंड पीसीएस के एग्जाम में बहुत बार पूछा जा चुका है। दीन इलाही किसने स्टैब्लिश किया था? तो ये किया था Akbar ने, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट है। ईयर आप नहीं देखिए, ईयर चलो मतलब लर्न करना हो तो कर सकते हैं, बट ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। तो दीन इलाही, अब इसमें क्या था? तो इसमें बेसिकली ये था कि the new religion was based on synthesis of values taken from several religion like Hinduism, Jainism, क्रिश्चियनिटी, इस्लाम। तो इसमें देखो जितने भी रिलीजन है ना, उससे जो भी अच्छे अच्छे पॉइंट्स लगे ना, उन सबको कलेक्ट करके एक न्यू रिलीजन बना लिया गया, दीन इलाही, ठीक है। तो इसमें जो ये न्यू रिलीजन बनाया तो उसमें पार्ट लेने वाले, उसको फॉलो करने वाले एक ही हिंदू थे जिसका नाम था बीरबल, ठीक है। Birbal was only Hindu who followed this new religion. अब उनके किंगडम में तो बहुत सारे हिंदूज थे, मगर सिर्फ बीरबल ने इसको फॉलो किया। इस तरीके से यहाँ से क्वेश्चन बनता है, ठीक है। Who was only Hindu to follow this new religion Deen Ilahi, तो बीरबल आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आप इसको ध्यान रखिएगा। अब देखो यहाँ पे Akbar ने कुछ आर्किटेक्चर के बारे में यहाँ पे दे रखा है कि उन्होंने क्या क्या बिल्ड करवाया था, तो उसको एक बार हम लोग देख लेते हैं। ये वेरी इंपॉर्टेंट है। मैंने आपको बताइए था, बताया था कि आप ये Mughal Period पढ़ रहे हैं तो इसमें रूलर्स के जो टॉम्ब हैं, जो उनका आर्किटेक्चर उन्होंने क्या बनवाया, लिटरेचर में क्या लिखा, किसके कोर्ट में कौन था, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आप इसको अच्छे से लर्न कीजिएगा, ठीक है। तो चलो पहले हम लोग Akbar के बारे में देख लेते हैं। तो इन्होंने क्या क्या करवाया। ही बिल्ड फतेहपुर सीकरी। अब फतेहपुर सीकरी को इन्होंने बिल्ड करवाया था, इसको बुलंद दरवाज़ा भी बोलते हैं, ठीक है, बुलंद दरवाज़ा। अब ये इन्होंने क्यों बनवाया था, तो देखो गुजरात के साथ इन्होंने बैटल किया था और गुजरात को जीत के आए थे, ठीक है। तो इस विक्ट्री के लिए इन्होंने बुलंद दरवाज़ा बनवाया था। तो बस आप इसको इतना याद रखिएगा, बुलंद दरवाज़ा Akbar जो विक्ट्री जीत के आए थे गुजरात से, उसके लिए बनवाया था, ठीक है। इसका पिक्चर भी है मेरे पास, मैं आपको दिखाऊंगी लास्ट में, मैंने अटैच किया है। तो देखिए फिर उन्होंने बनाया Agra fort, Lahore fort, Allahabad fort and Humayun tomb at Delhi. तो ये जो भी इनका आर्किटेक्चर है इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा। हुमायूं टॉम्ब है, किसने बनवाया था, Akbar ने बनवाया था। कहाँ बनवाया, दिल्ली में बनवाया। इसके अलावा जो इलाहाबाद फोर्ट है वो इलाहाबाद में है, आगरा फोर्ट आगरा में है, लाहौर फोर्ट लाहौर में है। तो ये सिंपल है, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोगों ने देखा। फिर एक चीज़ आप यहाँ पे मार्क कर लीजिए, जो Akbar थे ना, उनके कोई स्टार्टिंग में उनके कोई बेटे नहीं थे, ठीक है। तो वो थोड़े परेशान रहते थे। तो एक इंसान था जिसका नाम था शेख सलीम चिश्ती, ठीक है। एक्चुअली वो सूफ़ी सेंट थे, ठीक है। तो वो क्या करते हैं, Akbar को ब्लेस करते हैं कि तुम्हारा बेटा होगा करके। तो जब Akbar का बेटा होता है तो Akbar अपने बेटे का नाम उसी सूफ़ी सेंट के ऊपर रखता है और सलीम नाम रखता है, ठीक है। अब वो जो सूफ़ी सेंट थे उनका नाम क्या था, शेख सलीम चिश्ती। तो अपने बेटे का Akbar ने क्या नाम रखा, सलीम रखा, ठीक है। या तो शिखो बाबा भी बोला जाता है। जो Jahangir है, जिसको हम लोग सब Jahangir के नाम से जानते हैं, उनका जो अदर नेम है वो सलीम भी है और शिखो बाबा भी है, ठीक है। तो आप याद रखिएगा।
और इसी के चलते जो Akbar है वो अपना कोर्ट को शिफ्ट कर लेता है फ्रॉम आगरा टू फतेहपुर। क्यों? In honour of Ali Salim Chishti Akbar shifted his court from Agra to Fatehpur Sikri. तो याद रखिएगा इतना। अब देखिए, अब इधर साइड आप आएंगे तो राइट साइड आपको एक ये मिलेगा टेबल टाइप का, तो इंपॉर्टेंट ईयर्स ऑफ Akbar दे रखा है। तो यहाँ पे ईयर्स जो UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं उन्हीं को ईयर्स याद करना है, और जो भी SSC का एग्ज़ाम दे रहा है, रेलवे का एग्ज़ाम दे रहा है, सब इंस्पेक्टर वगैरह का, तो उनको ईयर याद नहीं करना, बट आप ये पॉइंट्स देख लीजिए कि Akbar ने क्या-क्या काम करवाया था। तो जैसे कि हम देखें, पहला है विजिटेड अजमेर फर्स्ट टाइम, तो इसको छोड़ दीजिए। सेकंड वाला देखिए, ban on forcible conversion of war prisoners into slaves, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। पहले के टाइम में क्या होता था कि जैसे जब वॉर हुआ तो जो वॉर हार जाता था तो जो भी प्रिजनर्स होते थे उनको स्लेव बना दिया जाता था, तो इसको Akbar ने बैन किया, ठीक है। दूसरा चीज़ है यहाँ पे abolition of pilgrimage tax. Pilgrimage tax क्या हुआ, जैसे कोई भी टूरिस्ट प्लेस है, पिलग्रिमेज प्लेस है, तो वहाँ पे जो भी टैक्स लगता था, जो टूरिस्ट जाते थे टैक्स लगता था, तो वो हटा दिया गया, ठीक है। तीसरा क्या था, अबॉलिशन ऑफ जजिया। जजिया क्या है, नॉन मुस्लिम टैक्स। तो जैसे कि उनके किंगडम में जो भी नॉन मुस्लिम्स थे उनसे टैक्स नहीं लिया जाता था, ठीक है। तो देखिए इस तरीके से कुछ कुछ पॉइंट्स दे रखा है। फाउंडेशन ऑफ फतेहपुर सीकरी, तो जैसा कि मैंने आपको बताया फतेहपुर सीकरी ये कहाँ पे, आगरा के बगल में, तो इन्होंने ही ये किया, फतेहपुर सीकरी का फाउंडेशन किया। कई बार क्वेश्चन में आता है हु फाउंडेड फतेहपुर सीकरी, तो आपको पता होना चाहिए Akbar, ठीक है। इसके अलावा इन्होंने मनसबदारी सिस्टम इंट्रोड्यूस किया। अब ये क्या होता है तो मैं इनके एडमिनिस्ट्रेशन वाले पार्ट में इसको पढ़ाऊंगी, ठीक है। इबादत खान, ये भी चीज़ इन्होंने इंट्रोड्यूस किया। यहाँ पे जो भी पॉइंट्स देख रहे हैं आप एक बार इसको रीड कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे तो बस इतना ही इंपॉर्टेंट था। दीन इलाही जिसके बारे में अभी हम लोग जस्ट पढ़ चुके हैं, उन्होंने ये इंट्रोड्यूस किया, ठीक है। इलाही संवत, इलाही गज, गज मतलब यार्ड जो मेजरमेंट के लिए होता है, इलाही संवत बेसिकली इनका कैलेंडर था जो इन्होंने इंट्रोड्यूस किया था। तो इस तरीके से यहाँ पे Akbar के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दे रखे हैं जो आप एक बार रीड कर लीजिएगा। और हम लोगों ने यहाँ पे आर्किटेक्चर देख लिया, अब हम लोग आगे देखते हैं। तो देखिए आगे क्या दे रखा है। हम्म, अब यहाँ पे आ जाता है नवरत्ना, ठीक है। ये तो वेरी इंपॉर्टेंट है, वी वी आई है, ठीक है, इसको मार्क कर लीजिए आप। नवरत्ना, नवरत्ना मतलब नौ ज्वेल्स, नाइन ज्वेल्स थे Akbar के टाइम पे। Akbar के कोर्ट में नाइन ज्वेल्स थे। अब इन नाइन का नेम्स बाई हार्ट होना चाहिए, लिटरली बाई हार्ट होना चाहिए आपको। तो देखिए कौन कौन है। तो सबसे पहले बीरबल, तो Akbar बीरबल की कहानी तो सब कोई जानते ही है, इसलिए बीरबल को आप सब जानते होंगे। तो ये कौन थे, मतलब ये क्या करते थे, तो ये एडमिनिस्ट्रेटर थे, ठीक है। सेकंड आ जाता है अबुल फाजल, ठीक है, अबुल फाजल स्कॉलर हुआ करते थे।
फिर आ जाता है फाजी, वो भी स्कॉलर हुआ करते थे, और Fazi and Abul Fazl both were brothers, ठीक है। तो याद रखिएगा बीरबल, अबुल फाजल एंड फाजी, तीन हम लोग देख लिए। फोर्थ वाला है तोदरमल। तोदरमल फिनेंस मिनिस्टर हुआ करते थे Akbar के टाइम के, ठीक है, और इन्होंने ही बंदोबस्त सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया था। तो ये हम लोग आगे देखेंगे, बाकी आप इतना याद रखिए तोदरमल, ठीक है। फिफ्थ वाले हैं भगवान दास। भगवान दास कौन है? तो ये मनसबदार थे, ठीक है। सिक्स्थ वाले हैं मान सिंह, ये भी मनसबदार थे। सेवेंथ वाले हैं तानसेन, जो कि म्यूजिशियन थे, ये तो सबको जानता होगा क्योंकि वो बहुत ज़्यादा फेमस म्यूजिशियन थे। एट्थ वाले हैं अब्दुल रहीम खाने खाना, ठीक है। एंड नाइन्थ वाले हैं मुल्ला दो प्याजा। तो देखिए यहाँ पे नाइन नौ दिया हुआ है, नौ जेम्स थे, इनका नाम आपको अच्छे से याद होना चाहिए। अब ये अब्दुल रहीम खाने खाना कौन है आपको याद आ रहा है? जब हम लोग बाबर पढ़े थे तो बाबर ने अपना ऑटोबायोग्राफी लिखा था तुज़ुक बाबरी, ठीक है। तो उसको पर्शियन लैंग्वेज में कन्वर्ट करने वाले अब्दुल रहीम खाने खाना ही थे। और ये किसके कोर्ट में हुआ करते थे? Akbar के। That means कि Akbar के टाइम में बाबर का ऑटोबायोग्राफी कन्वर्ट हुआ होगा, ट्रांसलेट हुआ होगा, है ना। तो इस तरीके से याद रखिएगा एंड को रिलेट करके पढ़िएगा तो थोड़ा ईजी होगा। चलो नेक्स्ट हम लोग देखते हैं। तो नेक्स्ट यहाँ पे आ जाता है तुलसीदास। अब तुलसीदास जो थे ये Akbar के टाइम में ही थे। तुलसीदास कौन है? तो वो ऑथर है रामचरितमानस के, ठीक है। रामचरितमानस के ऑथर कौन है? एग्जाम में कई बार पूछा जाता है, तो तुलसीदास होगा, ठीक है। और ये किसके टाइम पीरियड में थे? तो Akbar के टाइम पीरियड में थे। Akbar के कोर्ट में नहीं थे, उनके टाइम पीरियड में थे, उस टाइम पे थे, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखें तो Akbar जब मरते हैं तो he was buried at Sikandra. तो ठीक है, Akbar का टॉम कहाँ है? सिकंदरा में, आप लोग याद रखिएगा। चलिए एक बार जो हम लोग पहले पढ़े उन सब के टॉम डिस्कस कर लेते हैं ताकि आपका रिवीजन होते रहे साथ ही साथ। बाबर का टॉम कहाँ है? काबुल में, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग पढ़े थे हुमायूं। हुमायूं का टॉम कहाँ है? दिल्ली में, ठीक है। उसके बाद हम लोग क्या पढ़ रहे हैं? Akbar. Akbar का टॉम कहाँ है? तो सिकंदरा में। सिकंदरा कहाँ पे है? नियर आगरा, ठीक है। तो बस आप इतना याद रखिएगा। चलो फिर हम लोग नेक्स्ट देखते हैं क्या दे रखा है। तो देखो, he was the first Mughal ruler who who divorced religion from politics. तो जैसा कि मैंने आपको बताया वो पॉलिटिक्स में बिल्कुल uh, देखो पॉलिटिक्स उनका बहुत अच्छा हुआ करता था, बट वो रिलीजन को कभी भी पॉलिटिक्स में लाए नहीं, क्योंकि उन्होंने रिलीजन को फ्रीडम दे रखा था, ठीक है। वो हिंदू को भी उतना ही प्रायोरिटी देते थे जितना कि मुस्लिम को, तो इसलिए वो पहले ऐसे मुगल रूलर थे जिन्होंने डाइवोर्स रिलीजन फ्रॉम पॉलिटिक्स, ठीक है। इसके अलावा देखो यहाँ पे दो तीन पॉइंट्स और दे रखा है। Birbal was killed in the battle of Yusufzai tribe. तो बीरबल की कब मृत्यु होती है? एटीन फिफ्टी, सॉरी, फिफ्टीन एटी सिक्स में। तो कब? बैटल ऑफ यूसुफजाई, बस इतना याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, अबुल फजल, उसका क्या होता है, उसका मर्डर हो जाता है बाई बीर सिंह बुंदेला, ठीक है। तो इस तरीके से बीरबल और अबुल फैज़ल का आप लोग याद रखिएगा, इन दोनों की मृत्यु हो जाती है। कैसे होती है, तो बीरबल की होती है in battle with Yusufzai and जो अबुल फैज़ल है उनका मर्डर होता है बाई बीर सिंह बुंदेला। तो बस इतना याद रखिएगा। चलो इस तरीके से हम लोगों ने Akbar को पढ़ा। अब Akbar के बाद आ जाता है Jahangir, ठीक है। Jahangir Akbar के बेटे होते हैं जिसका नाम सलीम होता है, ठीक है। तो देखते हैं सलीम उन्होंने कैसे नाम रखा था, मैंने आपको ये भी बताया, ठीक है, तो आप याद रखिएगा। तो देखो क्या होता है, Salim son of Akbar came to the throne after Akbar's death. Akbar की जब डेथ होती है 1605 में तो सलीम को थ्रोन मिलता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या है कि जो Jahangir है, सलीम है, वो क्यों फेमस थे, तो उनका एडमिनिस्ट्रेशन बहुत ही स्ट्रिक्ट हुआ करता था, इसलिए वो फेमस थे। अब इनके टाइम में चैन ऑफ जस्टिस हुआ करता है करता था। यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं कि किस मुगल रूलर के टाइम में चैन ऑफ जस्टिस हुआ करता था, तो वो होता था Jahangir के टाइम में, ठीक है, जिसको Jahangir ए अडल भी बोलते थे, और ये आगरा फोर्ट पे था, ठीक है। और ये किसके लिए था, for seekers of royal justice, जिनको रॉयल जस्टिस चाहिए था उन्हीं के लिए होता था चैन ऑफ जस्टिस। तो यहाँ से क्वेश्चन आता है, आप इसको अंडरलाइन कर लीजिए, वेरी इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। तो बेसिकली जो Jahangir थे, he was famous for his strict administration of justice, ठीक है। तो ऐसा बोला जाता है कि वो बहुत जस्टिस को लेके बहुत ज़्यादा केयरफुल हुआ करते थे, ठीक है, स्ट्रिक्ट हुआ करते थे। अब देखो यहाँ से क्वेश्चन आता है उनकी वाइफ से रिलेटेड, तो वो शादी करते हैं किससे, ही मैरिड टू मिहर उन्निशा, ठीक है। अब ये कौन थी, तो ये विडो थी शेर अफगान की, जो कि एक नोबल मैन हुआ करते थे बंगाल के। बस आपको उतना नहीं देखना, आपको बस नाम याद रखना है। मेहर उन निशा से वो शादी करते हैं और उनको टाइटल देते हैं नूर जहाँ का, ठीक है। जो आप लोग सुनते हैं ना कि Jahangir की वाइफ कौन है, तो Jahangir की वाइफ सब कोई जानता है कि वो नूर जहाँ है, बट उसका ओरिजिनल नेम क्या है ये कोई नहीं जानता है। तो ओरिजिनल नेम कई बार क्वेश्चन में पूछा जाता है कि नूर जहाँ का ओरिजिनल नेम क्या था, तो मेहर उन निसा, ठीक है, आप याद रखिएगा इसका ओरिजिनल नेम, ये एग्जाम में कई बार पूछा गया है। इसके अलावा नूर जहाँ को टाइटल मिलता है पादशाह बेगम का भी। अब पादशाह बेगम का टाइटल इन्हें क्यों मिलता है, क्योंकि इनका एडमिनिस्ट्रेशन पे बहुत तगड़ा कंट्रोल होता है। मतलब देखो ये ना जो भी वहाँ पे स्टेट अफेयर्स होता है ना, उसमें इनका इन्फ्लुएंस बहुत ज़्यादा होता है। Noor Jahan exercise tremendous influence over the state affairs, मतलब जो भी एडमिनिस्ट्रेशन है उस पर ये कंट्रोल रखती थी, इसलिए इनको पादशाह बेगम का टाइटल भी दिया गया है, ठीक है। तो हम लोगों ने यहाँ पे Jahangir की वाइफ के बारे में पढ़ लिया। अब आपको यहाँ पे देखना है कि इनके टाइम में दो इंग्लिशमैन आए थे, ठीक है, टू इंग्लिशमैन इनके टाइम पे आए थे, उनका नाम देख लेना है। देखो 1608 में कैपिटल सॉरी कैप्टन विलियम्स हॉकिंस आए थे। 1608 में कैप्टन विलियम हॉकिंस आए थे, जो कि रिप्रेजेंटेटिव थे ईस्ट इंडिया कंपनी के, ठीक है, Jahangir के कोर्ट में आए थे, ठीक है। इसके अलावा जो सेकंड पर्सन थे उनका नाम था सर थॉमस रॉय। वो कब आए थे? तो 1615 में आए थे। और वो किसके रिप्रेजेंटेटिव थे? तो वो रिप्रेजेंटेटिव थे Kings James one of England. इस तरीके से जो दोनों पर्सन आए थे दोनों अलग-अलग व्यक्ति थे, अलग-अलग रिप्रेजेंटेटिव थे, ठीक है। आप याद रखिएगा, ईयर नहीं भी याद रखिए तो आपको बस इतना याद रखना है कि Captain William Hawkins and Sir Thomas Roe visited in the court of Jahangir. ये याद रखिएगा, क्वेश्चन ऐसे ही आता है कि कैप्टन विलियम हॉकिंस किसके कोर्ट में विजिट किया था, तो Jahangir के कोर्ट में। और थॉमस रॉय किसके कोर्ट में विजिट किया, Jahangir के कोर्ट में। और आपको एक चीज़ याद रखनी है कि जो थॉमस रॉय थे, जो कि एम्बेसडर थे किंग जेम्स वन के, वो किस पर्पस से आए थे, तो वो ट्रेड का परमिशन लेने के पर्पस से आए थे, ठीक है। तो Jahangir तो पहले रजिस्ट कर देता है, मना कर देता है। देखो initially Jahangir registered but later on he grants the permission to English to establish trading point at Surat. तो सूरत में ट्रेडिंग पॉइंट स्टैब्लिश करने के लिए परमिशन दे देता है, ठीक है, पोर्ट, ट्रेडिंग पोर्ट स्टैब्लिश करने के लिए परमिशन दे देता है। तो इस तरीके से आगे धीरे धीरे कैसे, अ, ब्रिटिशर्स आए वो तो हम आगे देखेंगे ही, बट देखिए शुरुआत यही थी जब उनको परमिशन मिल गया था। तो चलो आगे के पॉइंट्स देखते हैं। तो हाँ, यहाँ से एक और क्वेश्चन निकल के आता है, वेरी इंपॉर्टेंट, कि जो फिफ्थ सिक्स, अ, फिफ्थ सिख गुरु थे, ठीक है, सिख गुरु जिनका नाम था अर्जुन देव, ठीक है, इनको जो Jahangir है उन्होंने डेथ सेंटेंस दे दिया, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है। अब देखो यहाँ पे क्या है, fifth Sikh Guru Arjun Dev revolted against Jahangir, ठीक है। Arjun Dev was later sentence to death for his blessings to rebel prince. During this period Khurram, जिसको शेर शाह भी बोल, शेर जहाँ, सॉरी शाहजहाँ भी बोलते थे, ठीक है, जो कि सन थे Jahangir के, वो रिवॉल्ट कर दिए थे, ठीक है। तो इस वजह से क्या होता है कि जो अर्जुन देव है उनको संत, अ, डेथ सेंटेंस दे दिया जाता है Jahangir के द्वारा। तो बस आप यहाँ पे ये याद रखिएगा, क्वेश्चन कई बार ऐसे पूछा जाता है कि गुरु, अ, अर्जुन देव को किसने डेथ सेंटेंस दिया था, तो he was Jahangir. तो ये वी वी आई है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है, तो आप इसको मार्क डाउन कर लीजिएगा।
लास्ट में हम देखते हैं, यहाँ पे दे रखा है कि he wrote his memories Tuzuk e Jahangiri in Persian. देखो अब इन्होंने भी अपनी ऑटोबायोग्राफी लिखी। अभी तक दो रूलर्स के बारे में हम पढ़ चुके हैं जिन्होंने अपनी ऑटोबायोग्राफी लिखी। पहले वाले कौन थे? बाबर थे, जिन्होंने लिखा था तुजुके बाबूरी, एंड जो दूसरे हैं ये Jahangir है, जिन्होंने लिखा है तुजुके जहांगीरी। दोनों पर्शियन लैंग्वेज में हैं। बाबर को तो बाबर वाला जो ऑटोबायोग्राफी था वो तो कन्वर्ट कर दिया था अब्दुल रहीम खाने खाना ने, जिसको बोले थे बाबरनामा, ठीक है। बट इनका तो यही है, इनका कोई कन्वर्सेशन नहीं हुआ था, ट्रांसलेशन नहीं हुआ था, आप बस इतना याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद जब इनकी डेथ होती है तो he was buried at Lahore. तो इस तरीके से हम लोग सबका टॉम याद करके रखे थे, तो आप ये भी देख लीजिए जो Jahangir है उनका जब डेथ होता है तो he was buried at Lahore. तो इतना आप याद रखिएगा। इस तरीके से हम लोग Jahangir को भी अच्छे से पढ़ लिए। अब नेक्स्ट आ जाएगा शाहजहाँ, ठीक है, तो वो तो हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे शाहजहाँ के बारे में। इनको तो आप लोग सब जानते ही होंगे। तो आज का लेक्चर हमारा कंप्लीट हुआ, बस कुछ फ़ोटोज़ हैं जो मैं आपके लिए लेके आई हूँ, तो आप एक बार इसको देख लीजिए और रिकग्नाइज़ करके बताइए कि ये कौन सी पिक है, कहाँ पे है। तो देखो ये जो देख पा रहे हैं आप, ये है फतेहपुर सीकरी बुलंद दरवाज़ा, ठीक है, जो कि किसने बनवाया था? Akbar ने बनवाया था। ये जो आप देख पा रहे हैं इतना बड़ा सा, ये है बुलंद दरवाज़ा जो कि बनवाया है Akbar ने। क्यों बनवाया? तो गुजरात को जब वो जीत के आए थे तब वो बनवाए थे, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट पिक्चर है ये वाला, इसको रिकग्नाइज कीजिए। ये इलाहाबाद फोर्ट है, थोड़ा डिफिकल्ट हो सकता है आपके लिए। इलाहाबाद फोर्ट है, इसको किसने बनाया? इसको भी Akbar ने ही बनवाया, ठीक है। अब हम आ जाते हैं ये लास्ट वाले पिक्चर पे। ये देख के बताइए ये कौन सा पिक्चर है, कौन से मॉन्यूमेंट का पिक्चर है। तो ये है आगरा फोर्ट, ठीक है, आगरा फोर्ट। इसको भी किसने बनवाया? तो इसको भी Akbar ने ही बनवाया था। कहाँ पे है ये? तो ये आगरा में है। तो इस तरीके से हम लोगों ने कर लिया लेक्चर कंप्लीट। एंड अगर आपको कोई query है तो आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं। आप ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियोस कैसी लग रही है। अगर अच्छी लगे तो लाइक करके, अ, हमें मोटिवेट कीजिए। And that's all in this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। I hope you enjoyed watching this video. Thanks for watching.